प्यारे देश वासियों, नमस्कार, आज से पांस साल पहले आप सबने मुझ पर अपार भरोसा जताया था और अपने निर्वाचित जन प्रतनिधियों के माध्यम से मुझे भारत के राश्रपती के रूप में चुना था आज मेरा कारकाल पूरा हो रहा है इस अवसर पर मैं आप सभी के साथ कुछ बातें साजा करना चाहता हूँ सबसे पहले मैं आप सभी देश वासियों के प्रती तथा आपके जन प्रतनिधियों के प्रती हारदिक करतक्यता व्यक्त करता हूँ पूरे देश में अपनी यात्राओं के दौरान नागरिकों के साथ हुए संबाद और संपर्क से मुझे निरंतर प्रेड़ना मिलती रही छोटे छोटे गाओं में रहने वाले हमारे किशान और मजदूर भाई बहन नई पीड़ी के जीवन को समारने वाले हमारे सिक्षक, हमारी बिरासत को सम्रद बनाने वाले कलाकार, हमारे देश के विभिन आयामों का अध्यान करने वाले विद्वान, देश की सम्रद्धी बढ़ाने वाले उद्यमी, देशवासियों की सेवा करने वाले डाक्टर वा नर राष्ट निर्मान में सनलग्न वाइज्ञानिक वाइजिनियर, देश की नियाय बवस्था को योगदान देने वाले नियाय आधीस वाधिवक्ता, प्रशासन तंत्र को सुचार रूप से चलाने वाले सिविल सर्वेंट्स, हर वर्ग को विकास से जोडने में सक्रिय हमारे सा समाजिक कारिकरता, भारतिय समाज में आध्यात्मिक प्रवाह को बनाए रखने वाले सभी पंथों के आचार वा गुरुजन आप सभी ने मुझे अपने कर्तब्यों का निर्वहन करने में भरपूर सहयोग दिया है। जब मेरी मुलाकात अपनी सेनाओं, अर्द सैनेक वलों तथा पुलिस के बहादुर जवानों से होती थी। उन सभी में देश प्रेम की अदभुद भावना देखने को मिलती है। अपनी विदेश यात्राओं के दवरान जब भी प्रवासी भारतियों के साथ मेरा मिलना जब मात्र भूमी के प्रति, उनके गहरे प्यार और अपने पन का एहसास हुआ। देश के सरवोच नागरिक पुरसकार समारोहों के दवरान मुझे अनेक असाधरन प्रतिभावों से मिलने का अवसर मिला। वे सभी पूरी लगन, अटूट समर्पन और द्रड निस्ठा के साथ एक बेहतर भारत के निर्माण में सक्री हैं। इस प्रकार अनेक देशवासियों से मिलने के बाद मेरा या विश्वास और भी द्रड हुआ कि हमारे निस्ठावान नागरिक ही बास्तविक रास्ट निर्माता हैं। और वे सभी भारत को बेहतर बनाने के लिए प्रयास रत हैं। ऐसे सभी निस्ठावान देशवासियों के हाथों में हमारे महान देश का भविस सुरक्षित है। प्यारे देशवासियों। अपने इन अनभवों से गुजरते हुए अक्सर मुझे अपना बच्पन भी याद आता रहा है कि किस तरह महत्पूर्ण अइतिहास से घटनाएं हमारे विक्तिकत जीवन को प्रभावित करती रही। जब अपने छोटे से गाउं में एक साधरन बालक के नजरिये से मैं जीवन को समझने की कोसिस कर रहा था तब देश को आजादी हासिल किये हुए कुछ ही साल हुए थे। देश के पुनर निर्मान के लिए ल बायद मैं भी अपने देश के निर्मान में भागीदारी कर सकूँगा। कच्छे घर में गुजर बसर करने वाले एक परिवार के मेरे जैसे साधरन वालक के लिए हमारे गणतंत्र के सरवोच संभाइधानिक पद के बारे में कोई भी जानकारी होना कलपना से परे था। ल को समारने में अपनी महतपूर्ण भूम का निभा सकता है। कानपुर देहार जिले के परोख गाओं के अतिसाधारन परिवार में पला बढ़ा वे रामनात कोविन आज आप सभी देशवासियों को संभूधित कर रहा है। इसके लिए मैं अपने देश की जीवन्त लोक ता लेख करना चाहूंगा कि राश्पती के कारिकाल के दोरान अपने पैत्रिक गाओं का दोरा करना और अपने कानपुर के विद्याले में वयोब्रद सिक्षकों के पैर छूकर उनका आसीर बाद लेना मेरे जीवन के सबसे यादगार पलों में हमेशा सामिल रहेंगे। इसी साल प्रधानमंत्री जी भी मेरे गाओं परों खाये और उन्होंने मेरे गाओं की धर्ती का मान बढ़ाया। अपनी जड़ों से जुड़े रहना भारती संस्कृती की विसेस्ता है। मैं युवापीडी से यह अनरोद करूँगा कि अपने गाओं या नगर और अपने विद्यालियों तथा सिक्षकों से जुड़े रहने की इस परंपरा को आगे बढ़ाते रहें। दो हजार से तालिस में पूरा होगा। ये विसेस अइतियासिक वर्ष हमारे गणतंतर के प्रगती पत्थ पर मील के पत्थर की तरह है। हमारे लोकतंतर की ये विकास यात्रा देश की स्वर्णिम संभावनाओं को कार रूप देकर विश्व समुदाय के समक्ष एक स्रेष्ट भारत को प्रुस्तुत करने की यात्रा है। आदुने काल में हमारे देश की इस गवरोव यात्रा का आरंब बिटिस हुकूमत के दौरान राष्टवादी भावनाओं के जागरन और स्वाधिनता संग्राम के साथ हुआ। उन्नीश्वी सताबदी के दौरान पूरे देश में पराधिनता के विरुद अनेक विद्रोह हुए। देश वाशियों में नई आसा का संचार करने वाले ऐसे विद्रोहों के अधिकांस नायकों के नाम बुला दिये गए थे। अब उनकी वीर गाथाओं को आदर सहित या किया जा रहा है। उन्नीश्वी सदी के अंतियम तता वीश्वी सदी के आरंफिक वर्सों में नवीन जन चेतनाओं का संचार हो रहा था और स्वाधीनता संग्राम की अनेक धाराएं प्रवाहित हो रही थी। वर्स 1915 में जब गांदी जी स्वदेश लोटे उस समय देश म राश्रीता की भावना और भी प्रवल हो रही थी। अनेक महान जन नायकों की उज्वल आकास गंगा का जैसा प्रकास हमारे देश को बीश्मी सदी के आरंबिक दसकों में प्राप्त हुआ वह विश्व इतिहास में अतुलिनी है। जहां एक और आधुनिक युक के एक रि दूसरी ओर बावा साब भीम रावां बेटकर समानता के आदर्स की ऐसी पुर्ज और वकालत कर रहे थे जैसा आधिकांज विक्सित देशों में भी दिखाई नहीं दे रहा था। तिलक और गोखले से लेकर भगत सिंग और नेताजी सुभाज संद्र बोस तक जवाहलाल न दुबोतियों का केवल एक ही लक्ष के लिए ततपर होना मानवता के इतियास में अनयत्र नहीं देखा गया है। मेरे मस्तिस्क में और भी कई विभूतियों के नाम उभर रहे हैं लेकिन मेरे कहने का तात पर ये है कि स्वाधिन भारत की विभिन परिकल पनाउं से संपन अनेक महाननेताओं ने भारत की स्वाधिनता के लिए त्याग और वलिदान के अदभुत उदाहरन प्रस्तुत किये। इसमें कोई संदे नहीं है कि स्वाधिनिता संग्राम पर गांदी जी के परिवर्तनकारी विचारों का प्रभाव सबसे अधिक पड़ा और उस दोरान उन्होंने कोटी-कोटी देशबासियों की जीवन धारा क को नई दिशा दे दी। देवी और सर्जनों लोक तंत्र के जिस पत पर हम आज आगे बढ़ रहे हैं उसकी रूप रेखा हमारी संबिधान सभा द्वारा तयार की गई थी। उस सभा में पूरे देश का प्रतिनिधित्व करने वाले अनेक महान भाव में हंसा बेन महता, दुरगावाई देश मुख, राजकुमारी अमरतकौर तता सोचेता करपलानी सहत 15 महिलाएं भी सामिल थी। संबिधान सभा के सदस्यों के अमूल योगदान से निर्मित भारत का संबिधान हमारा प्रकास स्तंब रहा है और इसमें नहित आदर्स, चिरकाल से संरक्षत भारतिय जीवन मूलियों का हिस्सा रहे हैं। संबिधान को अंगी कृत किये जाने से एक दिन पहले संबिधान सभा में अपने समापन बक्तब में डक्टर आमबेटकर ने लोकतंत्र के सामाजिक और राजनेतिक आयामों के वीच के अंतर को इस्पस्ट किया थ कि हमें केवल राजनेतिक लोकतंत्र से संतुष्ट नहीं होना चाहिए। मैं उनके सब्दों को आप सब के साथ साजा करता हूं। उन्होंने कहा था हमें अपने राजनेतिक लोकतंत्र को एक सामाजिक लोकतंत्र भी बनाना चाहिए। राजनेतिक लोगतंत्र टिक नहीं सकता यदिवे सामाजिक लोगतंत्र पर आधारित नहो। सामाजिक लोगतंत्र का क्या आर्थ है? इसका आर्थ है, जीवन का हुए तरीका जो स्वतंत्ता, समानता और बंधुता को जीवन के सिध्धानतों के रूप में मानिता देता है। स्वतंतता, समानता और बंदुता के इन सिध्धानतों को एक त्री मूर्ती के अलग-अलग हिस्सों के रूप में नहीं देखना चाहिए। उनकी त्री मूर्थी का बास्तविकर्थ यह है कि उनमे से किसी भी हिस्से को एक दूसरे से अलग करने पर लोकतंतर का बास्तविकुद्ध धिस ही समाप्त हो जाता है। प्यारे देश्वासियों, जीवन मूलियों की ये त्री मूर्थी आदर्स युक्त, उदार्ता पूर्ण और प्रेणा दायक है. इस त्री मूर्थी को अमूर्थ अवधारना मात्र समझना गलत होगा. केवल आधुनिक ही नहीं, बलकि हमारा प्राचीन इतिहास भी इस बात की गवाही देता है कि वे तीनों जीवन मूल हमारे जीवन की सच्चाई हैं. उन्हें हासिल किया जा सकता है और बस्तुता उन्हें विभिन्न यूगों में हासिल किया भी गया है. हमारे पूरवजों और हमारे आधुनिक रास्ट निर्माताओं ने अपने कठिन परिस्रम और सेवा भावना के द्वारा नियाय, सुतंदता, समता और बंदुता के आधरसों को चरितार्थ किया था. हमें केवल उनके पदचिन्हों पर चलना है और आगे बढ़ते रहना है सवाल उठता है कि आज के संदर्व में एक सामान नागरिक के लिए ऐसे आधरसों का क्या आर्थ है? मेरा मानना है कि उन आधरसों का प्रमुक लक्ष सामान व्यक्ति के लिए सुख में जीवन का मार्ग प्रसस्त करना है. इसके लिए सबसे पहले सामान लोगों की मूल भू मूल भूत आवस्कताओं पूरी की जानी चाहिए अब संसादनों की कमी नहीं है हर परिवार के पास बहतर आवास तता पीने के पानी और विजली की सुविधा उपलब्द हो इस दिसा में हम काम कर रहे हैं यह बदलाव पिकास की बढ़ती हुई गती तता भेदभाव से पू कि प्रतेक नागरिक अपनी छमताओं का उप्योग करते हुए खुसी के अवसर तला से तथा अपने नितांत निजी गुनों का समशित उप्योग करते हुए अपनी नियती का निर्मार करें इस दिसा में आगे बढ़ने के लिए सिक्षा ही मुख साधन है मेरा मानना है कि र बाइर जमाने में बहुत साहयक सिद्ध होगी उनके विकास मान भविष्य के लिए अच्छी स्वास्त सेवाएं अनिवार रहें कोविट की वैस्विक महामारी ने सार्वजनिक स्वास्त सेवा के बुनियादी धाचे में और भी अधिक सुधार की आवस्यकता को रिखांकि किया है। मुझे खुषी है कि सरकार ने इसकार को सरवोच प्राथ्मिक्ता दी है। सिक्षा और स्वास्त सेवाओं का लाव उठाते हुए हमारे देशवासी सक्षम बन सकते हैं और आर्थिक सुधारों का लाव लेकर अपने जीवन निर्माण के लिए सर्वोत्तम मार्ग अपना सकते हैं 21 सदी को भारत की सदी बनाने के लिए हमारा देश सक्षम हो रहा है यह मेरा ध्रविश्वास है प्यारे देश्वासियो अपने कारकाल के पांच बरसों के दोरान मैंने अपनी पूरी योगता से अपने दाइतियों का निर्वहन किया है मैं डाक्टर राजंत प्रशाद, डाक्टर एसरादा करशनन और डाक्टर एपी जी अब्दुलकलाम जैसी महान विभूतियों का उत्राधिकारी होने के नाते बहुत सचेत रहा हूँ जब मैंने राजपती भवन में प्रवेश किया था तब मेरे ततकालीन पूरवर्ती स्रीप्रणमोकर जी ने भी मेरे करतब्यों के बारे में मुझे बुद्धी मत्ता पूर्ण सुझाओ दिये फिर भी जब कभी मुझे किसी तरह का संसे हुआ तब मैंने गांदी जी का और उनके द्वारा सुझाए गए मूल मंत्र का सहारा लिया गांदी जी की सलाह के मताबिक सबसे अच्छा मार्ग दरसक सिध्धानत ये था कि हम सबसे गरीब आदमी के चेहरे को याद करें और खुद से ये सवाल पूछें कि हम जो कदम उठाने जा रहे हैं क्या हुए उस गरीब के लिए सहायक होगा मैं गांदी जी के सिध्धानतों पर अपने अटूर विश्वास को दोहराते हुए आप सबसे ये आगरे करूँगा कि आप प्रति दिन कुछ मिनिटों के लिए ही सही गांदी जी के जीवन और सिक्षाओं पर अवस्विचार करें प्यारे देश्वासियों हम सब के लिए माता की तरह पूज प्रकरती गहरी पीडा से गुजर रही है जलवाई परिवर्तन का संकट हमारी धरती के भविशे के लिए गंभीर खत्रा बना हुआ है हमें अपने बच्चों की खातिर अपने परियावरण, अपनी जमीन, हवा और पानी का संरक्षन करना है अपनी दिन्चरिया में तथा रोजमर्रा की चीजों का इस्तेमाल करते समय हमें अपने पेड़ों, नदियों, समुद्रों और पहाडों के साथ साथ अन्य सभी जीवजन्तूओं की रक्षा के लिए बहुत सावधान रहने की जरूरत है प्रथम नागरिक के रूप में यदि अपने देशवासियों को मुझे कोई एक सलाह देनी हो तो मैं यही सलाह दूँगा अपने वक्तब का समापन करते हुए मैं एक बार फिर सभी देशवासियों के प्रति हार्दिक कर्तग्यता व्यक्त करता हूँ भारत माता को सादर नमन करते हुए मैं आप सभी के उज्वल भविश्की मंगल कामना करता हूँ धन्यवाद जय हिंद